आदर्निये महा निदेशक महोदे स्वागत शब्दों के लिए साधर आमंत्रित हैं चीफ अफ आर्मी स्टाफ जनरल रावत हमारे सभी विसेष्ट अतिथी गन के इंडिये पुलिस बलो के महानिदेशक गन हमारे गन्माने अतिथी हमारे वरिस्थ अनुभवी रिटार्ट पदाधिकारी गन परेड कमांडर और उनके कंटिंजन के सभी सदस्य ससस्त्र सीमा बल के परिवार के सभी सदस्य और उनके स्वजन परिजन मीडिया के उपस्तित साथियों ससस्त्र सीमा बल की 56 वस्गाट की सुभावसर पर मैं आज के इस कारिक्रम के मुक्या आती थी आदर्णिये श्रीयमिस साहजी का हादिक स्वागत अभिनंदन करता हूँ तथा उनका आभार व्यक्त करता हूँ कि उन्होंने अपने अतिव्यस्त कारिक्रम में से समय निकाल कर SSB की वर्सगांट के समारोह में सामिल होने के क्रिपा की महोदै यह SSB के प्रतिया आपका सने है जिस से आज SSB का मनुबल और भी उचा हो गया हमें आसा ही नहीं बलकि पूर्न विश्वास है कि भवश्य में भी आपका असिरवाद और मार्ग दर्शट इसी प्रकार हमारे बल को प्राप्त होता रहेगा मैं अपने पडोसी मित्र राज्य, नेपाल और भूटान के माननिय राजदियूतों का इस कारिक्रम में हादिक स्वागत करता हूं जिन्होंने हमारे इस कारिक्रम में सामिल होकर इस कारिक्रम की सोभा बढ़ाई मैं भारत सरकार के अन्य वरिस प्रदाधिकारियों का भी स्वागत करता हूं जिनके सहयोग से स्स्वी प्रगतिकी और अग्जसर है मैं केंद्रे बल के महानी देशुकों का भी हार्दी का भी दंदन करता हूं सीमा सुरक्षा हो या भारस सरकार द्वारस्वापा गया कोई भी दाईत्व बिना अन्य केंद्य बलों के सहयोग के पूरा नहीं हो सकता और इसमें हमें सभी केंद्य बलों का सक्रिय सहयोग प्राप्थ होता रहा है हमारे विशेष रूप से सेवा निवरित अनुभवी अधिकारियों का मैं विशेष स्वागत करता हूँ आपकी उपस्तिती से बल को प्रेर्णा मिलती है मीडिया से आए महमानों का बेहारति का भिनंदन करता हूँ गिटोड़ी के इस भव्य प्रांगन में आज हम सभी बलकर्मी जब एक बार एकत्रित हुए हैं बलकि 56 वर्सगांट मनाने के लिए तो ये समय है कितिहास के स्वर्णिम पन्नों को थोड़ा उल्टा जाए 1962 के भारत चीन युद्ध के बाद 1 माई 1963 को SSB Special Service Bureau के रूप में गठित हुई युद्ध सी उपजी परस्तितियों में SSB ने सीमा वर्ती जनता का मनोबल बढ़ाया साथ ही उन्हें सुरक्षा की भावना को जगा कर उन्हें राष्ट के मुझ के धागरा से जोड़ने के मिशन को पूरी जिम्मेदारियम दख्सता से पूरा किया करगल युद्ध के बाद भारत सरकार ने एक सीमा एक बल की नीति को अपनाया और SSB वर्स 2001 में अपने नए अवतार ससस्त्र केंद्रे बल के रूप में ग्रह मंत्राले के अधीन आ गई और इसे भारत नेपाल सीमा की सुरक्षा कदाई तो सौंपा गया भारत नेपाल सीमा पर SSB की कारे चमता से प्रभावित होकर वर्स 2004 में उपस्तित परिस्तितियों के कारण अन्य मित्र रास्ट भारत भूटान सीमा की सुरक्षा कदाई तो भी भारत सरकार द्वारा SSB को सौंपा गया ये दोनों सीमाएं खुली सीमाएं हैं इसलिए अपरादियों और रास्ट विरोधी तत्वों के द्वारा इन खुली सीमाओं का दुरुपयोग रोकना एक बहुत बड़ी चुनावती है इस कारे के लिए बुद्धी विवेक और भातिक बल का समन्वे अत्यावश्रक है मुझे यह कहते हुए गर्व है कि समवेदंसील एवं कठिन दाईतों को हमारे जवान पूर्ण करतब ब्यानिस्था एवं दक्ष्टा के साथ निभा रहे हैं महोदै मैं इस आउसर का उपयोग कर वर्ष 2019 में बलकि कुछ महत्वपूर्ण उपलवदियों का उलेख आपके सामक्ष करना चाहूंगा वर्ष 2001 में सीमा रक्षक बनने के बाद SSB का अभुदपूर विकास और विस्तार हुआ है 2001 में हमारी सीम संख्या लगबग 30,000 थी जो आज बढ़कर 78,929 हो गई है हमारे जो authorized strength है 97,150 उसे हम अगले दो साल में पूरा कर सकने में सक्षम होंगे क्यूंकि इसी वर्ष के प्रारम से SSC के द्वारा जो भरती के प्रक्रिया प्रारम की गई है 12,000 जवानों की वो अब प्राय समापती के चरण पे है आज SSB में 6 frontier, 18 sector, 73 battalion और 719 BOP operationalized है इस में से 2 battalion NDRF में पर्बनेंट लियन में उनके battalion के रूप में कारे रत है हमारे बल से ही SPG एवं NSG में भी प्रतिन्युक्ति होती है जिनके कर्मी अपने प्रतिन्युक्ति अवधी को पूरी करने का पश्चात हमारे संगठन के बहु आयामी कारियों के लिए और प्रसिक्षन में रिसोर्स पर्सन के रूप में बहुती प्रभावी सिद्ध होते है महदै यस साल SSB के लिए infrastructure development तथा तक्नीक के अप्ग्रेडेशन के लिए भी बहुत महत्तुपूंड रहा है केंद्रे ग्रिहमां तराले द्वारा की दी गई सिक्रिटी 334 करोड की रासी SSB के विविन यूनिटों के लिए जमीन एवंभवन निर्मान के लिए उप्योग की गई महदै सीमा पर तैनाज जमान और उनके परिवार जनों के लिए फरीदाबाद में 440 भोपाल में 84 तता सिली गुड़े में 250 कॉर्टर और लखनों में जो हमारा SFA पहले से अवस्तित थे उसके अतरिक हमने LDA से अन्ने भूमी भी प्राप्त की है और इन सब पर निर्मान कार तेजी से होने की दिसा में चल रहे हैं SSB की चार बटालियन को ग्रिह मंत्राले द्वारा उनके अंदर के जविद्याले खोलने के भी अनुमती प्राप्त हो चुकी है महदै किसी भी बल करमे के लिए प्रोमोशन एक बहुत बड़ा मोटिवेशनल फैक्टर होता है मैं आपका आभार व्यक्त करना चाहूंगा ग्रिह मंत्राले का आभार व्यक्त करना चाहूंगा जो 704 ASIGD किसी तक्नीकी कारण से नहीं हो रहे थे हमारे तर्क को आपने स्विकार कर रिजिडेंसी में रिलाक्सेशन दिया और अब इनका प्रोमोशन एक एक दो हजार बीस से हो रहा है इससे उनका मनोवल तो बढ़ा ही बढ़ा बलके कारे चमता में भी बढ़ोत्तरी हुई क्योंकि ये सभी उपने रिक्षक बनकर एक महत्तोपूर्ण बीओपी कमांडर प्लाट्न कमांडर के रूप में पदस्थापित हो रहे हैं मुझे यह बताते हुए हर्श हो रहा है कि लगभग 250 करोड रुपे का SSB Central Welfare Fund जो की बलकर्मियों के कांट्रिबूशन के रासी है उसका उप्योग बलकर्मियों के कल्यान जैसे चिकित साहितू एडवांस बिमार बलकर्मियों को मासिक भथता Interest Free Education Loan इत्यादी के लिए इस्तमाल होता है इसका जो भी हम Interest Earn करते हैं उस पर Tax लगने की बात थी हमने Income Tax Department से अनुरोध किया और तर्क भी दिया कि Section 10, Sub Section 23, AA से इसको मुक्ति दिलाएं Income Tax Department का हम आभार व्यक्त करते हैं कि जैसा उन्होंने बताया है कि SSB पहला बल है जहां उन्होंने इस तर्क को स्विकार करते हुए इसकी अनुमती दी महदे इस वर्ष विहमंत्राले के द्वारा बल को 121 B.O.P. वेकल भी दिया गया है जिस पर खरीद की कारवाई पूरी हो गई है नई तक्निक के Surveillance Tools, EyeCast Software, Bullet Registant Mobile मोर्चा की खरीदारी भी इस वर्ष बल में भारी मात्रा में की गई है महदे मुझे याँ बताते हुए खुशी हो रही है कि 4393 Assault Rifles, 826 Joint Venture, Protective Carbine और 156 Sniper Rifle की खरीदारी भी की प्रक्रिया तेजी से चल रही है महदे मैं यहाँ विशे सुख से बताना चाहूंगा कि यह सभी अत्याधनुक अत्यार स्वादेश में ही निर्में थे और Joint Venture के तहट विदेशी टेकनीक का अगर इस्तिमाल किया तो भी निर्मान स्वादेश में हो रहा है महदे, SSB आपदा प्रवंदन में भी First Responder की स्रेणी में आता है हमारी अधिकतर सीमा, चौकिया, दुर्गम और दूधराज की इलाकों में हैं कोई प्रक्रितिक आपदा आ जाने पर SSB के जवान ही पहले Responder के रूप में कारे करते हैं हमारे जवान जो NDRF से भी लोटे हैं और ऐसे भी उन्हें Rescue and Relief के लिए विशेज प्रसिक्षन दिया जाता है अभी निकटपूर में ही हमने सभी Rescue and Relief टीम को Portable Emergency Telescopic LED Light System से लाश किया है जिस से वो सभी Rescue and Relief टीम रात में भी रहते हैं बचाव कारे करने में उतने ही सक्षम हो गई हैं जितना की दिन के उजाले में सीमा पार से होने वाली तसकरी एमापरादों को रोकना हमेशा से बलकि प्रात्मिकता रही है हमारे Rule 9 of SSB Rules में ये ऐसा हमारे चार्टर में भी लिखा हुआ है इस वर्स SSB ने 380 करोड रुपे से ज़्यादा मुल के अवयाद वस्तों को सीमा पर जब्त किया है जिसमें से 170 करोड के मादक पदात एमान नसीली वस्तों थी बलने 7226 तसकरों एमापरादिक तत्वों को भी गरफतार किया हमारे जवानों ने एक अतेंत महत्तपूर्ण कारेकर 234 मानो तसकरों को गरफतार कर उनके चंगुल से 456 मासूमों को बचाया इसमें हम भारत की सीमा से जुटेवे नेपाल और भूटान के पुलिस पदाधिकारियों उनके एंजियों का भी आभार वेक्ट करना चाहेंगे जिसमें अप्स्ट्रीम में ही उन्हें सेग्रिगेशन करने में उन्होंने भरपूर सहयोग दिया महदै एसेसपी की उपलब्दियां सिर्फ भारत नेपाल और भारत भूटान सीमा तक ही सीमीत नहीं है हमारी साथ बचालियन नकसल विरोधिया वियान के तहट 36 गड़ जारकंडेयों बिहार में भी तानात हैं और पांच बचालियन जमुकास्मीर में तानात हैं महदै पिछले एक साल में एसेसबी ने कुल 236 नकसलियों और उगरवादियों के गिरफतार किया और 207 हंथियारों सहित 6315 किलोग्राम बिस्कोट अगजप्त किये जो बल की करता बिनिपुंता को दर्शाता है एक महत्वपुंड नकसली की गिरफतारी से सूचना का भंडार प्राप्त होता है जिससे अगरिम कारवाई और भी बहतर हो जाती है यह किसी एंकाउंटर से भी ज्यादा बहतर है वैसे इस वरस एंकाउंटर भी हुए है जिसमें हमने दस लाग के इनामी तालोदा को नीटरलाइज किया था महत्वप को महिलाओं की भर्ती करने वाला भारत का प्रथम बॉर्डर गार्डिंग फोर्स होने का भी गौरप्राप्त है महिला बलकर्मियों की बलसंख्या बढ़ाना और उनको बल में महत्वपूर्ण भूंका देना हमारे मुख्य प्रयासों में से एक है महोदें SSB अपनी स्थापना के पश्चाथ से सीमा चेतर में नागरिकों खासकर युवाओं में देश प्रेम की भावनाओं को उजागर करने के लिए हमेशा से प्रयास रत रहा है अपने इस प्रयास के द्वारा हमने इस साल उत्राखंड उत्रप्रदेश बिहार सिक्किम असम अरुनाचल प्रदेश से सीमा चेतर युवाओं जिनमें 73 बालिकाएं भी सामिल हैं उनका स्टडी तूर करवाया उनको भारत के बारे में जादा और गहन जानकारी दी उसमें से अनेक युवा आज आपने देखा होगा अपने नेरिक्षन के क्रम में इस प्रांगण में भी मौजूद हैं और मैं आपसे अंतमयान रोद भी करूँगा कि उनसे एक आपके में एस एस बी ने इस वर्ष अनेको अंतर रास्ट्रे तथा रास्ट्रे खेल प्रतिस परदाओं में कुल बहत्तर स्वन अंठावन रजट एवं पच्छतर कांसे पदक जीत कर एक नया किर्थिमान इस्थापित किया है महोदै मुझे यह बताते हुए हर्ष हो रहा है कि इस साल अगस्त में चाइना के जैंगडू में संपन हुए वर्ल्ड पुलीस अन फायर गेम्स में एसस बी के बीस खिलाडियों ने हिस्सा लिया और पंद्रस वर्ण दस रजट तथा पांच कासे पदक गीते इसमें महत्वपून बात ये रही कि इसस बी के सभी बीस खिलाडियों में से सभी ने कमसे कम एक मेडल जरूर प्राप्त किया SSB के महिला खिलाडी रंगा ने तो 100 मीटर, 200 मीटर और 4 गुना 400 मीटर रिले में नया रेकॉर्ड भी इस्थापित किया महादे हाल में ही नेपाल के काटमांडू में संपन तेरह में दक्षिने श्याई खेलों में भी सस्वी के साथ खिलाडियों ने हिस्सा लिया और कुल छे स्वर्ण पदक जीतकर भारत का मान बढ़ाया अंत में ससस्त्र सीमा बलके इस 56 वर्षगाट के सुभावसर पर मैं सभी बलकर्मियों को एक बार फिर से हादिक सुभकामनाई देता हूं और फिर से आदर्णिय ग्रिह मंत्री जी का पुना आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने इस सुभावसर पर यहां पधार कर हम सब का उत्सा यह मनोबल बढ़ाया है धन्यवाद जैन